हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका Technical Sandeep Guru चैनल में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों जीडीएस ग्रामीण डाक सेवा के बारे में। ओके दोस्तों, जीडीएस का फॉर्म आया है सेकंड बार। आप इसको फॉर्म को कैसे भर सकते हैं अपने मोबाइल से, तो स्टेप बाय स्टेप हम आपको बताएंगे। ओके दोस्तों, तो उसके लिए आपको क्या करना है, तो आपको पहले अपने मोबाइल में गूगल में क्या सर्च करना है, तो India post office India post office GDS online dot government in को सर्च करना है। जैसे सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। ऐसा इंटरफेस आने के बाद आप दोस्तों यहाँ देख सकते हैं जीडीएस ऑनलाइन का पोस्ट आपका बारह हज़ार बारह हज़ार आठ सौ अट्ठाईस पोस्ट में वैकेंसी निकली है, जिसका स्टार्टिंग डेट आपका बाईस पाँच दो हज़ार तेईस है और लास्टिंग डेट आपका ग्यारह छः दो हज़ार तेईस तक है। ओके दोस्तों, जो भी कैंडिडेट नए हैं वो फॉर्म को अपना अप्लाई कर लीजिए जीडीएस में अगर सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो। कम परसेंटेज हो तब भी कब तब भी फॉर्म भर दीजिए और ज़्यादा परसेंटेज हो तो अच्छी बात है। ओके दोस्तों, उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ देखना है, यहाँ पर न्यू करके लिखा हुआ कि if already registered in January महीने जनवरी 2023 directly click on step two online. अगर जो भी कैंडिडेट अभी जनवरी मंथ में फिर से वैकेंसी आई थी चालीस हज़ार के आसपास, तो उसमें जो भी कैंडिडेट जनवरी महीना में अपना रजिस्ट्रेशन करवाया था वही रजिस्ट्रेशन नंबर अभी भी लगेगा। ओके दोस्तों, तो डायरेक्ट अप्लाई ऑनलाइन पे जा सकते हैं, ये सेकेंड नंबर स्टेज में। ओके, अगर फर्स्ट कैंडिडेट यानी पहली बार फॉर्म भर रहे हैं तो उनको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा अपना, तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए स्टेप आपको देखना पड़ेगा। नया कैंडिडेट होगा तो पुराना वाले जो रहेंगे कैंडिडेट वो अपना सेकेंड स्टेप यानी अप्लाई ऑनलाइन पर जाके फॉर्म भर सकते हैं। मैं एक बार चेक चेक भी करा देता हूँ रजिस्ट्रेशन आपको कैसे करना है। तो रजिस्ट्रेशन वाले लिंक को क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिख रहा है, इसको क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं ग्रामीण डाक सेवा का प्रोफाइल खुल के आ गया। यहाँ अपना मोबाइल नंबर, यहाँ ईमेल आईडी, यहाँ अपना नाम लिखना है, कैंडिडेट नेम, यहाँ फादर्स नेम डालना है। फादर्स नेम डालने के बाद यहाँ पे आप नीचे देखेंगे डेट ऑफ बर्थ डाल डालना है अपना, जो ओरिजिनल मार्कशीट में लिखा हुआ है। फिर आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, फिर कम्युनिटी सेलेक्ट करना है आपको। ओके, फिर आपका सर्किल, कौन से सर्किल से आप पास आउट हुए हैं टेंथ क्लास, उसको डालना है, और कौन से सन में पास आउट हुए थे उसको डालना है ईयर। उसके बाद ये कैप्चा डाल के आपको सबमिट करना है। जैसे सबमिट करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा। फर्स्ट कैंडिडेट यानी फर्स्ट टाइम जो भी कैंडिडेट फॉर्म भर रहे हैं उनके लिए ये सारा प्रोसेस है। अगर मन जनवरी माह में फॉर्म भर चुके थे उन उनका रजिस्ट्रेशन नंबर अगर डाल के देखा जाए तो वो उनका ये सब शो नहीं करेगा, वो डायरेक्टली यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने मोबाइल नंबर डाल दिया है। मोबाइल नंबर डालने के बाद इसको वैलिड करते हैं। जैसे वैलिड करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो जो भी कैंडिडेट का है इनका पहले ही रजिस्ट्रेशन हो चुका है।
रजिस्ट्रेशन is done लिख रहा है, already done with the mobile number, click on forget registration number to know your registration number. आप यहाँ से अपना रजिस्ट्रेशन नंबर निकाल कर सेकंड स्टेप यानी अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करके फॉर्म को भर सकते हैं। तो चलिए हम अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के फॉर्म भर के आपको दिखाते हैं। ओके दोस्तों, दोस्तों आपके पास अगर सेकंड का कैंडिडेट है और उन्होंने रजिस्ट्रेशन पहले से करवा के रखा है जनवरी मंथ वाला, तो उनको सीधा सेकंड स्टेप पे अप्लाई करना है, अप्लाई ऑनलाइन वाले पे क्लिक करना है। तो चलिए हम क्लिक करके दिखाते हैं अप्लाई ऑनलाइन वाले पे, और क्लिक करने के बाद ये अप्लाई वाले लिंक को क्लिक करते हैं। ओके दोस्तों, अब यहाँ देख सकते हैं दोस्तों आपके सामने आ गया है ये registration candidate application form. If you have already applied to know status, अपना स्टेटस चेक करने के लिए यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। बाकी आपका ना रजिस्ट्रेशन नंबर और सर्किल नंबर डाल के सबमिट कर कर सकते हैं। करिएगा तो आगे का एप्लीकेशन फॉर्म का आपका डिटेल खुल जाएगा। तो चलिए हम अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और सर्किल को सेलेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ देख सकते हैं हमने रजिस्ट्रेशन नंबर डाल दिया और सर्किल का नाम डाल दिया मध्य प्रदेश। इसको डालने के बाद आप यहाँ पे सबमिट कर दीजिएगा। चलिए हम सबमिट करके दिखाते हैं आपको। जैसे दोस्तों सबमिट किए हैं, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी गया है, उस ओटीपी को आपको डालना है। ओके दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों हमारा ओटीपी आ चुका है। ओटीपी जैसा है इसको अपन ओटीपी डालेंगे, ये कैप्चा डालेंगे, कैप्चा डालने के बाद नेक्स्ट कर देंगे। ओके दोस्तों, चलिए हम अपना ओटीपी डाल देते हैं। ये ओटीपी डाल दिए दोस्तों। ओटीपी डालने के बाद आपको कैप्चा डालना है। ओके दोस्तों, तो चलिए कैप्चा भी डाल देते हैं। कैप्चा डालने के बाद दोस्तों हम यहाँ इसको नेक्स्ट कर रहे हैं। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट कर देते हैं। नेक्स्ट करने के बाद आपका आगे का प्रोफाइल खुल के आगे आपके सामने। ओके दोस्तों, एप्लीकेशन फॉर्म आगे आपके सामने आपका नाम दिख शो करेगा। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कैंडिडेट का नेम आ रहा है, registration number, father's name, date of birth, community, gender, सारा चीज़ शो कर रहा है। आप थोड़ा सा और नीचे जाएंगे तो नीचे आने के बाद आपको यहाँ एड्रेस डिटेल्स वगैरह मांगेगा। उसके बाद यहाँ नीचे आप क्वालिफिकेशन मांगेगा, क्वालिफिकेशन डिटेल्स, और उसके बाद सेवन कंटिन्यू क्लिक कर देंगे। ओके दोस्तों, तो चलिए दोस्तों हम अपना एड्रेस यहाँ शो कर देते हैं कैंडिडेट का। यहाँ पे हमने एड्रेस को डाल दिया है, परमानेंट एड्रेस एड्रेस और कम्युनिकेशन वाला एड्रेस, दोनों एड्रेस सेम है। तो दोनों एड्रेस सेम डालने के बाद आप आगे नेक्स्ट स्टेप में पहुंच जाएंगे। ओके दोस्तों, उसके बाद यहाँ क्वालिफिकेशन डिटेल आपको डालना है। क्वालिफिकेशन डिटेल में आप यहाँ पे बोर्ड सेलेक्ट कर लेंगे, कौन सा बोर्ड से हैं, और सेलेक्ट रिजल्ट टाइप से आप सर्च कर लेंगे। ओके दोस्तों, तो चलिए हम इसको भी दिखा देते हैं आपको। बोर्ड आपके जो भी रहेगा इसमें आपको बोर्ड को सर्च करने के लिए आ जाएगा, कौन सा बोर्ड से हैं आप। Okay, board of secondary education MP Bhopal, passed by grace से अगर पास हो तो ग्रेस वाला सेलेक्ट कर लेना है। आप ग्रेस से हैं total six hundred, board of secondary education MP board, जो भी आपका जिस बोर्ड से रहेगा उसको आपको यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। ओके दोस्तों, board of secondary education Bhopal grant total six hundred मेरा रेगुलर रहा और सिक्स हंड्रेड वाला था तो इसको क्लिक कर लिया हम। अब आपको यहाँ से पूछ रहा है कि आपको मार्क्स यहाँ शो करना है, तो मार्क्स के लिए क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ मार्क्स के प्रति आपका एजुकेशन आपका आ जाएगा, कितने कितने नंबर थे किसमें। ओके दोस्तों, तो चलिए हम स्टेप बाय स्टेप नंबर भी भर देते हैं। जो आपके मार्कशीट में लिखा होगा वही नंबर आपको यहाँ इसमें डालना है। आप गलत नंबर ना डालिएगा, नहीं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट भी हो सकता है जब आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे आप सोशल साइंस पहला सब्जेक्ट आपके सामने सोशल साइंस दिया है, तो सोशल साइंस में जो भी आपका नंबर आएगा उस नंबर को आपको यहाँ फिलअप कर देना है। तो आपका नंबर 89 था, 89 सर्च डाल दिए। फिर यहाँ सब्जेक्ट आपको चुन लेना है, कौन सा सब्जेक्ट आप डाल सकते हैं। आपका लैंग्वेज जो भी रहेगा, ये health, I language special Hindi, special English, तो जो भी आपका रहेगा लैंग्वेज स्पेशल हिंदी, तो लैंग्वेज स्पेशल हिंदी को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको जो भी नंबर आएगा आपको यहाँ पे डाल देना है। ओके दोस्तों, अपने मार्कशीट के नंबर देख के ही आपको डालना है। ओके दोस्तों, फिर मैथमेटिक्स का नंबर मांग रहा है, तो मैथमेटिक्स में जो भी आपका नंबर रहा उसको आपको यहाँ डाल देना है। फिर से आपको सेलेक्ट करना है लैंग्वेज जनरल स्पेशल, तो जो भी आपका रहेगा चल रहेगा इंग्लिश है, जनरल लैंग्वेज जनरल इंग्लिश रहेगा, तो इंग्लिश में जो भी आपका नंबर रहा उसको आपको डाल देना है। सिक्सटी फाइव नंबर थे तो सिक्सटी फाइव नंबर डाल दीजिए। फिर सब्जेक्ट आपको फिर से चुनना है। सब्जेक्ट चुनने के बाद आपको इसमें संस्कृत का ऑप्शन देखना है, संस्कृत वाला है कि नहीं। जो भी छः सब्जेक्ट थे, छः सब्जेक्ट जनरल लैंग्वेज जनरल संस्कृत, इसको आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपका जो भी इसमें नंबर था उस नंबर को आपको यहाँ पे फिलअप कर देना है। ओके दोस्तों, आपको वीडियो नहीं समझ में आ रहा तो पुश करके भी आप देख सकते हैं। फिर से आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना है, कौन सा आपका म्यूजिक था, पेंटिंग था, साइंस था, साइंस वाला नंबर को यहाँ पर डाल देना। ओके दोस्तों, तो 82 नंबर थे तो 82 नंबर डाल दीजिए। ओके, ये आपका मार्क्स भर दिए। मार्क्स भरने के बाद आप अगर आप सीबीएसई बोर्ड वाले होंगे तो आपको सीजीपीए आपको डालना रहता है। ओके दोस्तों, अगर एमपी बोर्ड वाले हैं या स्टेट बोर्ड वाले रहेंगे तो उनको अपना मार्क्स शो करना रहेगा। तो आपने अपना फॉर्म भर दिया कि नहीं पूरा देख लीजिए, एक बार चेक कर लीजिए। आपका अगर पूरा सही सही है तो फिर आगे आप सेवन कंटिन्यू कर सकते हैं। एक बार चेक कर लीजिए। हमने फॉर्म को एक बार देख लिया, चेक कर लिया पूरा फॉर्म हमारा, जो भी नंबर नंबर जो भी डाले हैं वो सब सही सही है, तो सही सही है। तो उसके बाद आपको क्या करना है, सेवन कंटिन्यू को क्लिक करना है। ओके दोस्तों, तो चलिए हम सेवन कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। जैसे कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा फॉर्म खुल के सामने आ जाएगा। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपने डिटेल रजिस्ट्रेशन डिटेल कंप्लीट हो गया, एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट हो गया। अब चूज से preference, preference is a very important. Preference जब आप भर देंगे तभी जाके आपको प्रिंट आउट एप्लीकेशन का मिलेगा। ओके दोस्तों, यहाँ पे आपको डिटेल देखने को मिल जाएगा। कैंडिडेट का registration number, name, father's name, date of birth, general, OBC जो भी कैटेगरी रहेगा। ओके दोस्तों, फिर यहाँ पे आपको सर्किल जो अप्लाई किए थे मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश में आपका सेलेक्ट डिवीज़न सेलेक्ट करना है, कौन सा डिवीज़न में आप चाहते हो जॉब। ओके दोस्तों, तो मैंने सर्किल वाइज सर्किल आपको दिखा दिया था, सर्किल वाइज किसमें ज़्यादा वैकेंसी है, तो उस हिसाब से अपना यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आई हेयर बाई डिक्लेयर पे क्लिक करके फिर सेव एंड प्रोसेस पे क्लिक करना है। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे आपको डिवीज़न को सेलेक्ट करना है। तो डिवीज़न आपका बालाघाट है, यहाँ पे जो भी जिस भी डिवीज़न से आप रहेंगे उस डिवीज़न को आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो एक एक करके मैं दिखा देता हूँ। बालाघाट, भोपाल, छतरपुर, छिंदवाड़ा, गुना, ग्वालियर, होशंगाबाद, इंदौर सिटी, इंदौर, जबलपुर, खंडवा, मंडला, मंदसौर, मुरैना, रतलाम, रीवा, सागर, सतना, सिहोरा, शहडोल, उज्जैन, विदिशा, ये सब डिवीज़न है। इस डिवीज़न में आपको अपना सिलेक्शन लेना है। तो अपना डिवीज़न शहडोल है तो शहडोल को आप सेलेक्ट कर लीजिए। शहडोल में सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं कितना है टोटल, सौ पार है, तो सौ एक सौ दस टोटल है। आप यहाँ पे वो भी जो भी रहेंगे एक सौ उनतीस टोटल प्रेफरेंस है आपको सेलेक्ट करने के लिए। आप जितना ज़्यादा प्रेफरेंस डाल के रखेंगे उतना आपका चांसेस बनता है सिलेक्शन होने का। ओके दोस्तों, तो आप एक से लेके सारे नंबर को आप क्लिक कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो चलिए हम स्टेप बाय स्टेप आपको, आप जहाँ पे पहले देखना चाहते हैं वहाँ पे पहले आप डाल के एक दो तीन कर सकते हैं। ओके दोस्तों, और जनरल ओबीसी एसटी एससी जो भी कैटेगरी है वो जनरल को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो चलिए हम डाल देते हैं। दोस्तों प्रेफरेंस हमने जितना प्रेफरेंस था सारे को सेलेक्ट कर लिया है, नंबरिंग दे दिया एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ जितने भी थे। उसके बाद आपको क्या करना है, डिक्लेरेशन में यस करना है। यस करने के बाद आपको नीचे आना है, नीचे आने के बाद आपको सेव एंड प्रोसेस पे क्लिक कर देना। ओके दोस्तों, तो चलिए हम सेव एंड प्रोसेस पे क्लिक कर देते हैं। जैसे क्लिक करेंगे तो आगे का प्रोसेस आपका दिख जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आप कि data submitted successfully, please pay the fees to complete and application process. Okay दोस्तों, आपको पे करना है। अगर जनरल ओबीसी कैटेगरी रहे कैंडिडेट तो उसको सौ रुपये फीस पे करना है। ओके दोस्तों, बाकी जो भी कैटेगरी आते हैं उनको फीस पे नहीं करना रहता है, उनका जीरो कोई फीस पे नहीं करना। ओके दोस्तों, हमारा ओबीसी कैटेगरी है इसलिए सौ रुपये फीस पे करना पड़ेगा। तो चलिए हम फीस भी पे करके दिखाते हैं आपको प्रोसेस। इसको ओके करते हैं। जैसे क्लिक किए तो आप यहाँ देख सकते हैं कि आपको यहाँ पेमेंट करने के लिए मेक पेमेंट हंड्रेड रुपीज़ आपको शो कर रहा है। तो आप इसको किसी भी माध्यम से कर सकते हैं, फ़ोनपे, पेटीएम, गूगल पे, कार्ड से भी कर सकते हैं। ओके दोस्तों, चलिए हम मेक पेमेंट को क्लिक करते हैं।
यहाँ पे आपके बहुत सारे ऑप्शन दे रहे हैं, कार्ड से कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से कर सकते हैं, यूपीआई से कर सकते हैं, वैलेट से करते हैं, क्यूआर कोड से भी कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो जिससे आपको सरल लगेगा उससे आप पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमने पेमेंट को पेमेंट कट गया मेरा सौ रुपया, एप्लीकेशन सबमिट सक्सेसफुली शो कर रहा है। ओके दोस्तों, अब इसको हम ओके करेंगे तो आप सीधे अपने फॉर्म के पास पहुँच जाएंगे और इस फॉर्म को आप, आप प्रिंट आउट करा के अपने पास रख सकते हैं सुरक्षित। ओके दोस्तों, तो ये सारा स्टेप बाय स्टेप आपने फॉर्म को भर देना है। भरने के बाद इसको प्रिंट आउट करा के अपने पास, ये जितना भी प्रेफरेंस वगैरह मैंने डाला था वो सारा प्रेफरेंस आपको नीचे शो कर रहा है। ओके दोस्तों, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रेफरेंस डालेंगे तो आपके चांसेस बनते हैं सिलेक्शन होने के जीडीएस में। ओके दोस्तों, तो यहाँ से आपको प्रिंट आउट करा के अपने पास साइबर कैफ़े या अपने मोबाइल से करा के अपने पास रख सकते हैं सेव करके। ओके दोस्तों, तो ये रहा फॉर्म भर भरने का तरीका, सिस्टम, प्रोसेस। इस तरीके से आप अपने मोबाइल से ही फॉर्म को भर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मेरे द्वारा दिए गए जानकारी आपके लिए हेल्पफुल होगा। तो इस वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जय हिंद दोस्तों।